Good morning all of you, कैसे हो भाई सभी लोग? जल्दी से आ जाओ क्लास में, जल्दी से आ जाइए, हम लोग फिर स्टार्ट करते हैं। गुड मॉर्निंग सभी लोग, आओ भाई जल्दी से, तुरंत आओ आप लोग, हम लोग जल्दी से स्टार्ट करें। थोड़ा सा पाँच सात मिनट लेट हो गए हम लोग। चलो स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट करते हैं हम। और आपका, आपका क्या है बेटा कि चलो चलते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। जय हो भगवान बद्री विशाल के दर्शन कर लो आप लोग भी। चलो पहला क्वेश्चन है आपका, the type of bond in the brick masonry in which each course consist of alternate header and stretcher is. ऐसा आपका कौन सा बॉन्ड है ब्रिक के अंदर, ठीक है, ऐसा बेटा ब्रिक के अंदर आपका कौन सा बॉन्ड है? गुड मॉर्निंग बेटा, good morning Kavita, good morning. जल्दी से आ जाओ आप लोग सभी लोग, जल्दी से सभी लोगों को बुला लो भाई, ठीक है। चलो हम देखते हैं ऐसा कौन सा बॉन्ड है। आंसर दो बेटा, आंसर दो, आंसर दो जल्दी से। पहला क्वेश्चन है आपके पास, type of bond in the brick masonry in which each course, each course consist of alternate header and stretcher. ऐसा कौन सा ब्रिक का कोर्स है जिसमें अल्टरनेट हेडर और स्ट्रेचर आपके बनाए जाते हैं, वह क्या कहलाता है? ठीक है, जल्दी से बता दो। ईच कोर्स में अल्टरनेट पोजीशन में हेडर लगाया गया है और अल्टरनेट पोजीशन में आपका क्या लगाया गया है, <clears throat> header लगाया गया है। ऐसा बॉन्ड बेटा जब अल्टरनेट हेडर एंड स्ट्रेचर लगाते हो तो वह बॉन्ड आपका प्यारे बच्चों होता है फ्लेमिश बॉन्ड। ठीक है, इस चीज को याद रखना, वह आपका बॉन्ड क्या होता है, फ्लेमिश बॉन्ड होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कहता है quoins in brick masonry are, quoins in brick masonry में क्या होता है, bricks cut a corner in a triangular fashion. किसी भी ब्रिक को, ये मान लो ब्रिक है, क्या उसको जो है आप ट्रायंगल के शेप में काट दो, ट्रायंगल के शेप में काट दो तो होता है। Half brick with length same but width half, ठीक है, ब्रिक को हाफ कर दो। Squint junction of the wall, जो आप जंक्शन में लगाते हो। नेक्स्ट है आपका कॉर्नर जंक्शन ऑफ वॉल, बता दो कहां पे होगा ये, आपको जल्दी से बता दो, जल्दी से बता दो इसका आंसर।
ठीक है, वेरी गुड बेटा। तो ये जो, अ, क्वाइंस ब्रिक है ये आपको कहाँ पे लगाते हैं? आपके जो ब्रिक का कॉर्नर होता है, कॉर्नर जंक्शन ऑफ वॉल पर ही आपको लगाते हैं। ठीक है, इस चीज को याद रखना। ठीक है, चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कह रहा है R is the rise and G is the going. ये आपकी जो स्टेयर होती है ना, ये मान लो स्टेयर है ऐसे, ये आपकी स्टेयर ऐसे बनी होती है, ये स्टेयर ऐसे, ठीक है, ये आपकी स्टेयर है, ठीक, ये स्टेयर सीढ़ियाँ। तो ये जो आपका है बेटा, ये आपका क्या कहलाती है? ये आपका राइज कहलाता है, और ये आपका क्या कहलाता है? ये आपका गोइंग कहलाता है। जिसमें आप पैर रखते हो वो आपका गोइंग होता है, और जो जितनी उसकी डेप्थ होती है वह आपका क्या कहलाता है? वह आपका गोइंग कहलाता है। तो कह रहा है R is the rise and G is the going stair. Empirical formula used to fix rise and going 2R plus G and it should, should be between, नी नहीं है बेटा, बी है ये, ठीक है, be between, it should be between किसके बीच में होना चाहिए? जल्दी से बताओ आंसर, जल्दी से बता दो आंसर भाई। <clears throat> कुछ नहीं है क्वेश्चन में। <clears throat> तो बेटा ये हो, क्या होता क्या है, जो राइज एंड इस, इस two R, two R plus G, two R plus G is equals to sixty centimetre, sixty M M, ठीक है। ये आपका इसके बीच में छह सौ सिक्सटी सेंटीमीटर, तो कितना हो गया, छह सौ एम एम हो गया, समथिंग सिक्स हंड्रेड एम एम हो गया ये, ठीक। तो ये इसमें मोस्ट क्लोज्ड आंसर क्या है, पाँच सौ पचास से छह सौ पचास या छह सौ पचास से, ये छह सौ पचास इसको करेंगे तो छह सौ पचास, छह सौ से छह सौ पचास के बीच में जाएगा, ठीक है। तो पाँच सौ पचास से छह सौ पचास के बीच में जो भी आपके आएँगी, इसका ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, बी नंबर आपका मोस्ट क्लोजली आंसर हो जाएगा। ये जो समेशन होता है बेटा, ये आपका पाँच सौ पचास से छह सौ पचास के बीच में, ठीक है। इस चीज को आप लोग ध्यान में रखिएगा। गुड मॉर्निंग बेटा, गुड मॉर्निंग अभी, ठीक है। चलो चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कह रहा है maximum size of coarse aggregate, maximum size of coarse aggregate used as base course in ground floor. Maximum size क्या होगा कोर्स एग्रीगेट का जो यूज किया जाता है base course in ground floor, twelve M M, twenty M M, forty M M, fifty M M, क्या होगा मैक्सिमम साइज क्या होता है कोर्स एग्रीगेट का जो आप लोग, जो आप लोग किसमें यूज करते हो, <clears throat> जल्दी से बता दो भाई, आंसर बता दो। तो बेटा याद रखना, जो ग्राउंड फ्लोर में, ग्राउंड फ्लोर में, ग्राउंड फ्लोर में आप क्या यूज करते हो, एग्रीगेट यूज करते हो, वह इसका साइज कितना होता है आपका 40 mm होता है। ठीक है, इस चीज को आप लोग याद रखिएगा। नहीं बेटा 20 mm नहीं होता, ग्राउंड फ्लोर की बात कर रहा है, ग्राउंड फ्लोर की बेस कोर्स में जो क्वेश्चन देखो, बेस कोर्स में ग्राउंड फ्लोर के जो साइज यूज होता है वो कितना होता है 40 mm। बहुत कंफ्यूजन होता है, twenty, 20 mm nominal size होता है उसका, स्टैंडर्ड साइज, ठीक है, याद रखना। चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Flying source are use to strengthen, flying source are use to strengthen, flying source कैसे जो है आपका स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है? सिंगल वॉल में, two adjacent wall, tall wall या any of the above, any of the above है, बी है बेटा ये, क्या सभी में? बोलो जल्दी से आंसर बोलो इसका, आंसर बोलो जल्दी से भाई। बोलो भाई आंसर इसका, I am waiting your answer. देखो फ्लाइंग, अ, फ्लाइंग सोर क्या होता है कि जो किसी भी बिल्डिंग के अंदर, किसी भी बिल्डिंग के अंदर जो दो वॉल्स को सपोर्ट करती है वॉल, ऐसी wall supports, supports on two adjacent wall, two adjacent wall, sent wall, ठीक है, ये आपकी क्या कहलाती है, फ्लाइंग सोर्स। तो आप बता दो single wall, two adjacent wall, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, आपका आंसर क्या हो जाएगा, आपका आंसर, आपके आंसर हो जाएगा टू एडजेसेंट वॉल। ठीक है, ये चीज आप लोग ध्यान में रखना। ठीक, चलो नेक्स्ट को, नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है ये, when large opening are to be made, when large opening are to be made in existing well, the type of temporary work used is ranking shore, flying shore, dead shore, underpinning. ये क्या होगा, बोलो जल्दी से भाई। बेटा पॉसिबल होगा तो करवा देंगे, अगर पीडीएफ अगर हो सकेगा आप लोगों को, पॉसिबल हो, हो सकेगा तो देखेंगे हम, ठीक है, लेकिन आप यहाँ पे पढ़ते रहो, ठीक है, अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू करते रहो, ठीक। When large जो है, large opening are to be made in existing wall, type of temporary work used, किसमें यूज होता है? तो मुझको ये बताओ, जो आपका रूफ होता है, रूफ, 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 जो छत होती है आपकी, जो छत जो सपोर्ट करती है, सपोर्टेड होती है छत, लार्ज ओपनिंग, लार्ज ओपनिंग है कहीं पे खुले में जो है, है आपका, और वो छत जो है लार्ज ओपनिंग मतलब जैसे कैंटिलीवर वॉल में जो सपोर्ट होती है उसी को कहते हैं आपकी डेड शोर, डेड शोर, ठीक है, इस चीज को याद रखना, ठीक। तो ये आंसर आपका हो जाएगा डेड शोर, क्योंकि लार्ज ओपनिंग की बात कर रहा है और लार्ज ओपनिंग जैसे कैंटिलीवर वॉल है आपका, वह आपको क्या हो जाएगा, उसमें डेड शोर हो जाएगा, ठीक है। वेरी गुड बेटा, ठीक है, आंसर सभी के आ रहे हैं। वाटर रिक्वायरमेंट पर डे कितना पर डे इन हॉस्पिटल के लिए, हॉस्पिटल के लिए पर बेड कितना वाटर रिक्वायरमेंट होता है हॉस्पिटल में, जल्दी से बता दो। Water requirement in per day कितना होगा, बोलो भाई जल्दी से। तो ये आपका हॉस्पिटल के अंदर अगर हम देखें, हॉस्पिटल में, हॉस्पिटल में जो पर बेड के हिसाब से पर बेड का रिक्वायरमेंट होता है बेटा 340 लीटर, लीटर पर डे, ठीक, ये हो गया 340 लीटर। और वन, 135 आपको पता ही है नॉर्मल कंडीशन में per capita, per capita per day जो होता है वो आपका क्या होता है, वो एक व्यक्ति के लिए नॉर्मल कंडीशन में जो होता है। गुड मॉर्निंग बेटा, गुड मॉर्निंग जयश्री। <clears throat> चलो, तो ये आपका क्या होता है 135 हो जाता है, ठीक है। चलो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which one of the following is not type of trap used in plumbing? जब कहीं पे आप प्लम्बिंग कर रहे हो, <clears throat> हाँ बेटा वेरी गुड, <clears throat> ठीक है, लेकिन 100 का बात ही नहीं कर रहा वो, वो कह रहा है नॉर्मल जो है आपका, वो बात कर रहा है कि हॉस्पिटल में, इसलिए मोस्ट सुटेबल आंसर उसका वो होगा, ठीक। Which one of the following is not type of trap in plumbing? जब आप कहीं भी फिटिंग कराते हो मान लो, तो फिटिंग के दौरान कौन कौन से ट्रैप आप यूज करते हो? P type, A type, S type और जेड टाइप, ठीक है। P type, A type, S type और जेड टाइप, कौन से ट्रैप आप यूज करते हो जल्दी बता दो। ये तो आप लोग पी टाइप भी करते हो, ए टाइप भी करते हो, एस टाइप भी टैप यूज करते हो, लेकिन आप जेड टाइप टैप टाइप का टैप आपने कहीं भी नहीं देखा होगा कि जेड टाइप का ट्रैप आपके कहीं घर में लगा हो। नहीं बेटा, ए टाइप, ए टाइप के मिल जाते हैं बेटा, जाओगे आप जो है सैनिटरी के स्टोर में जाओगे तो ए टाइप को आपको मिल जाएँगे, ए टाइप के ट्रैप आपको मिल जाएँगे, ठीक है, लेकिन जेड टाइप का ट्राई टाइप का टाइप नहीं मिलेगा आपको, ठीक, इस चीज को याद रखना।
The cement to dry sand, cement to dry sand proportion recommended for plastering concrete surfaces. Plastering concrete के लिए कौन सा कितना क्या रेशियो होता है, जल्दी से बता दो, आंसर बता दो भाई। क्लास को लाइक एंड शेयर भी आप लोग करते रहें, ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट बढ़ सकेंगे और अच्छा लगेगा हम लोगों को। तो ड्राई सैंड के लिए प्लास्टिंग के लिए क्या रेशियो होता है, जल्दी बता दो भाई। प्लास्टिंग के लिए तो जब आप कहीं पे भी प्लास्टिंग करते हो, घरों में प्लास्टरिंग करते हो बेटा, प्लास्टरिंग, तो प्लास्टरिंग के लिए उसका होता है वन रेशियो सिक्स, ठीक है। तो इसका आंसर मोस्ट सुटेबल आंसर हो जाएगा वन रेशियो सिक्स, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। वेरी गुड। गैंग, ये क्या है, गैंग नहीं बेटा, गॉज्ड है, जी ए यू है ये, यू, ठीक है, गॉज्ड है ये। Gauged cement mortar consist of, बेटा वन रेशियो थ्री नहीं होता, प्लास्टिंग में वन रेशियो थ्री नहीं यूज करते, ठीक है, वन रेशियो सिक्स करते हैं, ठीक। चलो, gauged cement mortar consist of, gauged cement क्या होती है बोलो। गॉज्ड सीमेंट, गॉज्ड सीमेंट बेटा ऐसी गॉज्ड सीमेंट जो ऐसी मोटार जो, जो सीमेंट के साथ आप सीमेंट लो और सीमेंट के साथ आप क्या ऐड कर दो, लाइम और सैंड ऐड कर दो। अगर लाइम प्लस सैंड अगर आपने ऐड कर दिया तो ये, ये जो मोटार बनेगा इसका, ये मोटार क्या कहलाता है, यह मोटार इसका गॉज्ड सीमेंट मोटार कहलाता है। एक चीज याद रखना, बहुत पूछा जाता है, यहां तक कि SSC-JE में भी ये क्वेश्चन, SSC-JE में भी कई बार पूछा गया है, ठीक है। यूपी ट्रिपल एस सी जेई का भी हुआ था, उसमें भी ये पूछा गया था ये, ठीक है। तो याद रखना कि गॉज्ड सीमेंट मोटार जो बनता है कि लाइम, सीमेंट, लाइम और सैंड के साथ, सीमेंट को लाइम और सैंड के साथ अगर आपने मिक्स कर दिया तो that's type of mortar mix is called as a gauged mortar, ठीक है। इस चीज को आप लोगों को ध्यान में रखना है। चलो चलते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Impact value of stone, impact value of stone for road specified is, impact value क्या होगा? Wearing, wearing coat 30%, bituminous macadam 35%, water bound macadam 40%, all of the above. Impact value of stone for road specified is, इसकी बताना है इंपैक्ट वैल्यू क्या होगा आपको स्पेसिफाइड रोड के लिए, जल्दी से बता दो। तो जब आप जो है, अ, किसी भी इंपैक्टनेस निकालते हो, किसी भी रोड की बेटा इंपैक्टनेस आप फाइंड आउट करते हो, तो उसके लिए वीरिंग कोट की वैल्यू 30%, बिटुमिनस मैकडम 35%, ये क्या है डब्ल्यूबीएम जिसको आप लोग नाम से जानते हो, और वाटर बाउंड है, अच्छा बिटुमिनस, एक मिनट, ये, ये आपका बिटुमिनस मैकडम है और ये आपका डब्ल्यूबीएम है, डब्ल्यूबीएम है। तो इसके लिए जो वैल्यू होगी सारे सही हैं, इसके लिए क्या है, सारे सही हैं, ये इंपैक्ट वैल्यू में सारे आते हैं, ठीक है, इस चीज को याद रखना, ठीक है। चलो चलते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which one of the following does not belongs to endogenous tree? Endogenous tree कौन सा है, नॉट जो बिलोंग नहीं करता। इंडोजीनियस ट्री कौन सा है जो इसमें बिलोंग नहीं करता, नॉट बिलोंग टू, ध्यान देना क्वेश्चन में। वेरी गुड बेटा, very good Jayashree. Teak का, टीक, कोकोनट, बम्बू, केन, कौन सा ऐसा है जो बिलोंग नहीं करता, जल्दी से बताओ। इंडोजीनियस ट्री से कौन सा बिलोंग्स नहीं करता, ठीक है। तो जो आपका बेटा ये इसमें क्या है, क-, कोकोनट, नारियल, बांस और गन्ना, ये भी इंडोजीनियस ट्री हैं, लेकिन आपका जो टीक है, टीक, टीक को क्या कहते हैं, सागौन, ये आपका है एक्सोजीनियस ट्री, एक्सोजीनियस ट्री, ये आपका एक्सोजीनियस ट्रीज के अंतर्गत आता है, ठीक है, इस चीज को याद रखना, ठीक है। वेरी गुड बेटा, वेरी गुड। चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम। Alumina in brick earth gives the brick, alumina जो है इन ब्रिक अर्थ में क्या प्रोवाइड करता है, स्ट्रेंथ प्रोवाइड करेगा, कलर प्रोवाइड करेगा, कि प्लास्टिसिटी प्रोवाइड करेगा, कि रेजिस्टेंस टू श्रिंकेज प्रोवाइड करेगा। Alumina, alumina in brick earth, याद रखना ब्रिक अर्थ में एलुमिना आपको क्या प्रोवाइड करता है, जल्दी से बताओ भाई, आंसर दो जल्दी से, सभी लोग आंसर दो, बोलो भाई। ठीक है बेटा, तो जो एलुमिना, वेरी गुड, हैदर ने आंसर दिया है पहला आंसर, वेरी गुड बेटा, कि जो एलुमिना होता है, एलुमिना क्या प्रोवाइड करता है आपका, प्लास्टिसिटी प्रोवाइड करता है, ठीक है, वेरी गुड बेटा, ठीक। चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम। वेरी गुड भाई, वेरी गुड, जयश्री का भी आ गया। चलो, pallet board is used, pallet board का प्रयोग किसमें करते हैं, to make frog in the brick, brick के अंदर फ्रॉग बनाने में, to mount the mould, to for table table moulding brick, none of the above. इसका आंसर क्या होगा, जल्दी से आंसर दो भाई, जल्दी से आंसर दो भाई सभी लोग इसका। चलो आंसर आने लगे हैं। तो पैलेट बोर्ड बेटा क्या होता है, पैलेट बोर्ड कुछ नहीं होता, एक बोर्ड होता है लकड़ी का, और जिसके अंदर रख के उसको ब्रिक को जो है मोल्ड किया जाता है, यानी ब्रिक को बनाया जाता है। टेबल होती है, उस टेबल के ऊपर एक बोर्ड रख लिया जाता है और उसमें जो है आपके क्या ब्रिक को मोल्ड किया जाता है, तो वह जो है, अ, क्या कहलाती है, उसको टेबल मोल्डिंग ब्रिक कहलाती है। वेरी गुड, इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, सी नंबर के साथ चला जाएगा, ठीक है।
14 का ए नहीं बेटा, टू मेक फ्रॉग नहीं बेटा, फ्रॉग, फ्रॉग वो नहीं, फ्रॉग नहीं बनाते टेबल बोर्ड से, पैलेट बोर्ड से, पैलेट बोर्ड से फ्रॉग नहीं बनाते बेटा, फ्रॉग नहीं बनाते पैलेट बोर्ड से, केवल ब्रिक को ढालते हैं, पूरा ब्रिक को जो है मोल्ड करते हैं, ठीक है, वो जो है <clears throat> होता है pallet board. When fat lime is slacked, flat lime को अगर <clears throat> स्लैक्ड किया जाए तो इट्स वॉल्यूम क्या होगा, उसका वॉल्यूम डिक्रीज कर जाएगा 50%, क्या रिमेन सेम रहेगा कि इंक्रीज कर जाएगा 2 टू 2.5%, increase by 4 times after slacking, कि <clears throat> स्लैकिंग के बाद 4 गुना बढ़ जाएगा, ठीक है। <clears throat> चलो, when fat lime is slacked its volume, बेटा जो ये फ्रॉग बनाते हैं, उसका फ्रॉग बनाते हैं उसके लिए कोई बोर्ड नहीं होता, इसी पैलेट बोर्ड में ही क्या करते हैं, एक एजेंसी का नाम या ऑनर का नाम लिखा हुआ एक जो है स्ट्रक्चर होता है और उसको ब्रिक के अंदर रख देते हैं, उसी जो है तो वो क्या बन जाता है, वो फ्रॉग बन जाता है, ठीक है, वो अलग अलग से, अलग से उसका कोई बोर्ड नहीं होता, ठीक। <clears throat> चलो इंक्रीज बाई 15 का आंसर आ गया है सभी का, चलो जयश्री का आ गया, वेरी गुड बेटा, ठीक है। तो इंक्रीज तो क्या करते हैं, लाइम है, अगर लाइम को सीएओ, सपोज दैट लाइम को अगर वाटर के साथ मिला के, वाटर के साथ मिला गो तो ये, ये क्या बन जाएगा, सीएओएच का होल ट्वाइस, और इसका वॉल्यूम क्या कर जाता है बेटा, इंक्रीज कर जाता है, 2 से 2.5 गुना इसका वॉल्यूम इंक्रीज कर जाता है, ठीक है। ये इसका वॉल्यूम क्या कर जाएगा, 2 से 2.5 गुना आपका इंक्रीज कर जाएगा। वेरी गुड बेटा, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कह रहा है process of adding water, process of adding water to quick lime. Quick lime में जैसे ही आप वाटर ऐड करते हो, in order to convert it into hydrated lime is known as, तो जो किसमें चेंज हो जाता है, कन्वर्ट हो जाता है, कन्वर्ट है इट इनटू हाइड्रेटेड लाइम में चेंज हो जाता है, तो क्वेंचिंग कहलाता है, हाइड्रेशन कहलाता है, कैल्साइनी, कैल्सिनेशन कहलाता है या स्लैकिंग कहलाता है। बोलो जल्दी से भाई, आंसर बताओ इसका। 16 नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन में है। Process of adding water to quick lime to convert hydrated lime.
कैल्सिनेशन के लिए क्वेश्चन में टेम्परेचर पूछे तो क्या होगा, बिकॉज रेंज। बेटा उसकी देखो ये प्रोसेस ही होता है कि अगर वो, अ, किसमें वाटर ऐड कर दें, कैल्शियम में वाटर ऐड कर दें और इसको जो है अगर हीट करें तो ये, ये अगर, अ, कैल्शियम को, कैल्शियम ऑक्साइड को आप जो ये लाइम है, सॉरी लाइम है, और लाइम को जब आप हीट करोगे तो ये प्रोसेस क्या कहलाता है, यह प्रोसेस आपका, अ, किसके स्लैक एक क्या कहलाता है, कैल्सिनेशन कहलाता है। चलो इसके बाद उसमें वाटर ऐड करोगे तो वो वाटर के साथ स्लैकिंग होगा, ऑप्शन इसका चला जाएगा स्लैकिंग के साथ, जो इसमें कन्वर्ट हो जाता है हाइड्रेटेड लाइम में वो कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है, ये आप लोगों को ध्यान में रखना है। ठीक, चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। रोटरी किल्न कह रहा है, रोटरी किल्न जो आप ब्रिक में यूज करते हो, in used in manufacturing cement rotates at a speed of, rotates at a speed of, rotates at a speed of, उसकी स्पीड क्या होती है, 1 आरपीएम। हाँ बेटा बिल्कुल सही है, ठीक, 1 आरपीएम टू 3 आरपीएम। नेक्स्ट है आपका 10 RPM to 12 RPM, 18 RPM to 22 RPM, more than 25 RPM। जल्दी से बताओ भाई आंसर इसका, जल्दी से बताओ भाई, बड़ी सिंपल क्वेश्चन है। तो रोटरी किल्न बेटा, रोटरी किल्न क्या होती है कि ब्रिक्स को जब आप ब्रिक्स को आप पकाते हो तो पकाने के दौरान, अ, ब्रिक्स को उसमें डाल देते हो और डालने के दौरान एक चैम्बर होता है जिसमें ब्रिक्स जो है रोटेट करती रहती हैं और उसमें हीट इन्वॉल्व होता है। ये इस तरह का चैम्बर होता है, इस तरह का, और इसमें गेट लगा होता है, ये गेट लगे होते हैं यहाँ भी, और ये ब्रिक्स जो है इसमें ब्रिक्स डली होती हैं, यहाँ पे ये ब्रिक्स होती हैं, ठीक है, ये ब्रिक्स यहाँ पे लगी होती हैं ये। तो इसका जो टेम्प-, अ, जो घूमती रहती है ये ब्रिक्स हीट में, तो इसका जो रोटेशन होता है 1 RPM to 3 RPM rotation per minute, ठीक है, ये चीज आप लोग ध्यान में रखिएगा, ठीक। रोटेशन पर मिनट उसका क्या होगा, 1 आरपीएम टू 3 आरपीएम। चलो चलते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है fineness modulus is, fineness modulus क्या होता है, ratio of fine aggregate to coarse aggregate का रेशियो होगा, the ratio of fine aggregates to total aggregate का रेशियो होगा, an index which gives mean size of the aggregate used in a mix कि नन ऑफ दीज। इसका आंसर क्या होगा, बोलो भाई जल्दी से, जल्दी से बोलो भाई, फाइननेस मॉडुलस क्या होगा, जल्दी से बता दो आंसर। फाइननेस मॉडुलस तो फाइनेस्ट मॉडुलस बेटा जो आपके फाइनेस्ट मॉडुलस जो एक, एक जो है फाइनेस्ट मॉडुलस होता क्या है कि किसी भी, क्या बोल रही हो, B number, the ratio of fine aggregate to total aggregate. नहीं बेटा, फाइनेस्ट मॉडुलस क्या होता है, किसी भी सैंपल के अंदर, किसी भी सैंपल के अंदर जो आपके डिफरेंट डिफरेंट साइज के आपके पार्टिकल होंगे तो उसमें जो है एक मीन साइज का, मतलब एक सर्टेन साइज का जो भी पार्टिकल्स होगा उसका जो है इंडेक्स होता है मीन साइज का एग्रीगेट जो मिक्स में यूज किया जाता है वह क्या कहलाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा index which gives the mean size of the aggregate used in mix. ठीक है, ये इसका एग्जैक्ट आंसर ये होगा। ठीक, mean size of aggregate used in a mix. तो जो मीन साइज पूरे एग्रीगेट में जो एवरेज साइज के पार्टिकल्स आप ऐड करते हो वही आपका फाइनेस्ट मॉडुलस हो जाता है। चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। मैच करना है आपको, मैचिंग करना है कि कैम्बियम लेयर मैचिंग करना है, एक्सोजीनियस ट्री और उसका करेक्टरिस्टिक्स आपको दिया हुआ है, जल्दी से मैच करिए। एक्सोजीनियस ट्री दिए हुए हैं और उसका करेक्टर दिया हुआ है। <clears throat> बोलो भाई जल्दी से बोलो, इसका आंसर बोलो भाई। देखो कैम्बियम लेयर कैसे निकालते हो आप लोग, कैम्बियम लेयर, कैम्बियम लेयर क्या होती है? कैम्बियम लेयर बेटा आपकी पहली बात तो होती है thin layer of fresh sap, जिसमें आपका सैप अवेलेबल होता है वह क्या होता है, thin layer of fresh sap. Pith में क्या होता है बताओ जल्दी से, पिथ में क्या होगा? पिथ में जो है, जो पिथ होता है वो इनर मोस्ट पार्ट होता है, inner most part of the timber, ये भी आपको पता है। हार्टवुड क्या होगा आपका, हार्टवुड बोलो भाई, हार्टवुड जो होता है पोर्शन सराउंडिंग पिथ, जो पोर्शन सराउंडिंग होता है पिथ के चारों ओर वो आपका हार्टवुड, और सैपवुड यंगेस्ट लेयर होती है। तो पहले का आपका क्या हो गया तीसरा, पहले का तीसरा, दूसरे का दूसरा और तीसरे का चौथा और डी का पहला। तो आपका ऑप्शन चला जाएगा बी नंबर के साथ, बी नंबर के साथ आपका ऑप्शन ये चला जाएगा। ठीक है, समझ गए क्या गलत हो गया बेटा, गलत हो गया क्या कुछ? चलो वेरी गुड। ठीक, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। By calcining and smelting iron ore, calcining and smelting iron ore, the crude and impure form of iron obtained is known as.
crude and impure, जो अशुद्ध जो है आयरन बाई कैल्साइनिंग, जब आप लाइम को हीट कर दो तो उससे क्या बनता है, एक कैल्सिनेशन, उस प्रोसेस को कैल्सिनेशन कहते हैं। तो उससे जो आयरन बनता है हीट करने से लाइम का, मान लो लाइम है उसमें आयरन में, तो वो क्या हो, iron, cast iron, wrought iron, steel iron, pig iron. जल्दी से बता दो भाई, जल्दी से बता दो इसका आंसर, जल्दी से बताओ भाई। वह आपका होता है पिग आयरन, ठीक है। ये चीज आप लोगों को ध्यान में रखना है। Calcining and smelting iron ores, very good बेटा, very good. Calcining and smelting iron ore, a crude and impure form of iron obtained is known as pig iron, ठीक है। चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। The compressive strength of high duty brick, high duty brick की should, should be more than, किससे ज्यादा होती है, बी है, ठीक है, नी नहीं है। Should be more than किससे ज्यादा होती है, 40 न्यूटन, 20 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर बेटा, कि 5 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, कि 3.5 न्यूटन पर M M square. Compressive strength होती है हाई ड्यूटी ब्रिक की कितनी होती है, जल्दी से बोलो भाई, बोलो भाई। तो हाई आंसर दो भाई जल्दी से सभी लोग, आंसर दो सभी लोग जल्दी से भाई, आंसर दीजिए भाई सभी लोग। तो हाई ड्यूटी ब्रिक क्या होती है? हाई ड्यूटी एक ऐसी कंप्रेसिव, अ, ऐसी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ ब्रिक है जिसकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ 40 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर से ज्यादा होती है, वह ब्रिक क्या कहलाती है? हाई ड्यूटी ब्रिक, ठीक है। 40 न्यूटन पर नहीं बेटा, चलो ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, F is the focal length, F is the focal length, I is the stadia hair interval and D is the distance between the optical center of the object. Multiplying constant, multiplying constant क्या होगा? मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट क्या होगा वैल्यू, जल्दी से बता दो, जल्दी से बता दो मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट क्या होता है। तो मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट बेटा स्टेडिया हेयर में आप लोगों ने पढ़ा होगा टैक्योमेट्री में, मल्टीप्लाइंग, मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट, कांस्टेंट ये होता है एफ अपॉन आई, ठीक है। और एडिटिव कांस्टेंट, एडिटिव कांस्टेंट कांस्टेंट ये आपका होता है एफ प्लस डी, ठीक है। ये चीज तो मल्टीप्लाइंग आपसे पूछ रहा है, यहाँ पे एडिटिव भी पूछ रहा है, अगर वो एडिटिव पूछता तो आपका एफ प्लस डी हो जाता, इसने मल्टीप्लाइंग पूछा है इसलिए इसका आंसर चला जाएगा आपका एफ अपॉन आई के साथ, ठीक है। वेरी गुड बेटा, वेरी गुड, ठीक है। चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। In a tacheometry of intercept taken on a vertically held staff is inclined at a Q to the horizontal, then horizontal distance क्या होती है? K S plus C, K S cos Q plus C cos Q, K S cos two Q plus C cos Q। ये बता दो जल्दी से इसका आंसर, बोलो भाई जल्दी से, बोलो भाई आंसर बताओ इसका सभी लोग, बोलो भाई जल्दी से। तो बेटा इसमें क्या होता है कि जो सपोज that ये आपका, ये आपका ऐसे, चलो चलो ये आपका मान लो बोर्ड आपने कैसे रखा है, ऐसे रखा है, ठीक है, और इससे आपने इस ग्राउंड को देखा, इस ग्राउंड को देखा, ये, ये यहां से, तो ये पूछ रहा है इसमें टैक्योमेट्री में ऐसे होता है, इस ग्राउंड को आपने देखा तो ये डिस्टेंस एल, ये क्या होगी, ये डिस्टेंस एल, ये एल क्या होगी, ये एंगल थीटा है, तो इसकी एल की लेंथ होती है, डेरिवेशन का पार्ट है K S cos two Q plus C cos Q, ये याद रखना आप लोग, ये याद रखना K S cos two Q plus C cos Q, ठीक है, ये आप लोग याद रखना, ठीक। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कह रहा है an external focusing telescope, external focusing telescope with an anallactic lens for a tacheometer survey the additive constant. Anallactic lens के लिए एडिटिव कांस्टेंट कितना होता है, बोलो भाई जल्दी से। एनालेक्टिक लेंस के लिए एडिटिव कांस्टेंट कितना होता है, ठीक है। तो जो additive constant F plus D होता है, पहली बात तो एफ प्लस डी, ये इसको क्या कहते हैं, एडिटिव कांस्टेंट। तो जो एनालेक्टिक लेंस अगर आपको कहीं मिल जाए, ये कहा है एनालेक्टिक लेंस के लिए, तो इसकी वैल्यू जीरो होती है। एनालेक्टिक लेंस के लिए एडिटिव कांस्टेंट की वैल्यू बेटा जीरो होती है, ठीक है। ये क्या है, तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी आपकी, जीरो के साथ चली जाएगी। वेरी गुड बेटा, ठीक है। चलो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे। In a sag curve, in a sag curve a minimum of stoppage distance, minimum of stoppage distance is determined with assumption of headlight and beam tilted and upward. यहां पे आपको बताना है और यहां पे बताना है, ठीक है। तो मिनिमम एजम्पशन क्या कहता है, सैग कर्व है के अनुसार stoppage determined with assumption of headlight कितना होगा और वो कितने डिग्री टिल्ट करेगा, जल्दी से बता दो भाई, जल्दी से बता दो भाई आंसर, जल्दी से बोलो भाई आंसर बोलो इसका, ठीक है। तो ये जो, अ, इसमें क्या होता है, स्टॉपेज डिस्टेंस होती है वो कितनी होती है, 0.75 पे 1 डिग्री टिल्ट करके आप जो उसको देखते हो 1 डिग्री, तो इसका आंसर किसके साथ चला जाएगा, 0.75 मीटर इंटू 1 मीटर, 1 डिग्री, ठीक है। ये चीज आप लोग ध्यान रखना कि सैग कर्व है, सपोज that सैग कर्व है, आप उसमें ट्रेवल कर रहे हो, तो जो आप मिनिमम स्टॉपिंग डिस्टेंस हो, मिनिमम एसएसडी होगी वो कितनी होती है, 0.75 मीटर पे, ठीक है। और उसको जो आई साइट होता है वो आपका कितना होता है, ये 1 डिग्री पे टिल्ट करता है, ऑब्जेक्ट को देखता है, ये आपका आंसर हो जाएगा डी के साथ, ठीक। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। मैच करना है, इसमें भी आपको मैचिंग भी बताया गया है। चलो जीआईएस बेंचमार्क दिए है, टाइप में बेंचमार्क दिए है, और आपका फिक्स्ड बाई, अ, फिक्स्ड किसके द्वारा फिक्स्ड होता है, बताओ जल्दी से भाई। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, कई बार भी मैचिंग के लिए पूछा गया है। बोलो भाई जल्दी से बोलो, जल्दी से बोलो इसका आंसर। देखो जो आपका जीआईएस बेंचमार्क होता है उसको कौन डिसाइड करता है बेटा, survey team of the end of the day, survey of India. तो जीआईएस टीम आपको डिसाइड करती है the survey of India. GIS GIS benchmark को कौन डिसाइड करता है, यह आपका डिसाइड करता है सर्वे ऑफ इंडिया, ठीक है। इस चीज को आप लोग ध्यान रखना, ठीक। दूसरा आता है परमानेंट बेंचमार्क। परमानेंट बेंचमार्क को कौन डिसाइड करता है? परमानेंट जो बेंचमार्क होता है वो आपके स्टेट के जो पीडब्ल्यूडीज डिपार्टमेंट होते हैं वो डिसाइड करते हैं, ये इसका साथ चला जाएगा। जो आर्बिट्रेरी बेंचमार्क होते हैं वो कौन डिसाइड करता है? दो ऑप्शन हमारे पास बचे, तो survey team at the end of the day ये भी नहीं करेगा, survey team at the beginning of, very good. Arbitrary benchmark क्या कहता है, बिगिनिंग ऑफ, जब किसी प्रोजेक्ट की आप शुरुआत करते हो तब उसमें आर्बिट्रेरी बेंचमार्क डिसाइड किया जाता है। और टेम्परेरी बेंचमार्क, टेम्परेरी बेंचमार्क आपका किसमें करता है, survey team at the end. तो इसका आंसर बेटा किसके साथ चला गया, इसका आंसर आपका चौथे नंबर के साथ चला गया।
ठीक है, इस चीज को ध्यान रखना। ठीक, वेरी गुड। पहला नहीं होगा बेटा, पहला नहीं होगा, जयश्री का करेक्ट है। ठीक है, चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। चलो ये कह रहा है coordinate station A B C D X one Y one X two Y two X three Y three X four Y four respective area of the A B C D. ये आपका है वाई है और ये एक्स है, ठीक है। और कह रहा है इसमें कोई स्टेशन है, ये चार स्टेशन मार्क है ये, ठीक, ये स्टेशन ऐसे मार्क हैं, ये, ये ए बी सी डी, ठीक है। अब इसमें कह रहा है इसका जो है जो कोऑर्डिनेट है ये एक्स वन वाई वन, ये क्या हो जाएगा एक्स टू वाई टू, और ये X three Y three Y three और X four Y four, X four Y four, ये तो उसका इस प्लॉट का टोटल एरिया आपको बताना है, इस प्लॉट का टोटल एरिया आपको बताना है, निकाल के, निकाल के इसका टोटल एरिया बताना है, ठीक है। ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, स्टूडेंट को निकालने में थोड़ा समस्या होती है इस, क्योंकि इसका जो है बाय सिम्पसन मेथड से ही निकलता है, वन थर्ड रूल से भी निकल आता है। तो इसको आप लोग थोड़ा सा याद रखिएगा क्योंकि निकालने में इसको कम से कम दस मिनट लग जाएगा, ठीक है, इसलिए मैंने ये क्वेश्चन रखा था। तो ये जो इसका आंसर होता है ये one by two, one by two, तो इसमें वन बाई टू की जगह क्या दिए हैं, जीरो पॉइंट फाइव दिए हैं, Y one, X four, X four minus X two Y two, X one minus X three plus Y three, X two minus X four plus Y four, X three minus X one, ठीक है, ये आपका आंसर आ जाएगा। वेरी गुड, ठीक है, समझ गए होंगे आप लोग। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। कुछ क्वेश्चन बेटा ऐसे होते हैं कंपटीशन में जो आपको थोड़ा बहुत मतलब याद रखने पड़ेंगे, क्योंकि उनका जो, अ, कैलकुलेशन होता है ना बहुत लेंदी हो जाता है, ज्यादा नहीं, कुछ ही क्वेश्चन आप लोग ध्यान में रखिए, ठीक है। तो <clears throat> ये स्पायर टेस्ट कह रहा है, spire test is to check, spire test is to check which of the following permanent, permanent adjustment of the theodolite. Spire test में क्या चेक करते हैं थियोडोलाइट में, बता दो जल्दी से भाई, थियोडोलाइट का क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है ये क्वेश्चन। स्पायर टेस्ट भैया जो थियोडोलाइट होती है, जो हॉरिजॉन्टल, सपोज that जब थियोडोलाइट को आप लोग, अ, सेट करते हो, जो हॉरिजॉन्टल एक्सिस होती है वो क्या होती, परपेंडिकुलर होती है किसके, वर्टिकल एक्सिस के।
तो ये आपका किसमें चला जाएगा, बी नंबर के साथ चला जाएगा कि जब स्पायरल टेस्ट करते हो तो horizontal axis is perpendicular to the vertical axis. ठीक, वेरी गुड बेटा, वेरी गुड। ठीक है, चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Theodolite is considered to be in a proper condition. Proper condition में थियोडोलाइट कब होगी? The axis of the plate is perpendicular to the vertical axis. ठीक है, एक्सिस जो है प्लेट की लंबवत हो किसके, वर्टिकल एक्सिस के। The trunnion axis is perpendicular to the vertical axis. The axis of the altitude level is parallel to the line of collimation. All of the above. क्या होगा थियोडोलाइट में? प्रॉपर कंडीशन में थियोडोलाइट कब होगा? जल्दी बताओ भाई, जल्दी बताओ। तो axis of the plate perpendicular to the vertical axis, मैंने ये भी बताया, ये भी आपका बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। ठीक है, the trunnion axis, trunnion axis is perpendicular to the vertical. जो भाई ट्रूनियन एक्सिस होती है हमारी, आ, उसकी थियोडोलाइट की, वो भी जो है आपकी क्या होती है, वर्टिकल एक्सिस के परपेंडिकुलर होती है। इसका मतलब ये भी हमारा सही है। The axis of the altitude level is parallel to the line of collimation. जो एक्सिस होता है उस लेवल का जो आप सेट करते हो वो किसके समांतर होता है, किसके, लाइन ऑफ कोलिमेशन के। ये भी स्टेटमेंट हमारा बिल्कुल सही है। इसका मतलब क्या हुआ, ये सारे स्टेटमेंट हमारे इस क्वेश्चन के बेटा पूरे सही हैं। आंसर हमारा किसके साथ चला जाएगा, डी नंबर के साथ ऑप्शन चला जाएगा। ठीक है, चलो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है pick up the correct features of accidental error in surveying. Accidental error क्या होगा सर्वेइंग में? Positive and negative errors will occurs with equal frequency, small errors occurs more frequency frequently, large error do not occur, all the above. क्या होगा इसका आंसर, जल्दी से बता दो भाई। हाँ बेटा 29 का डी, तीसवां नंबर का आंसर बताना है आपको। ठीक है, तो ये बताओ जो पॉजिटिव एंड नेगेटिव एरर होती है इक्वल फ्रीक्वेंसी की होती है, जो आपकी एक्सीडेंटल एंड कम्युलेटिव एरर में जो आपकी पॉजिटिव एंड नेगेटिव एरर होती है वो आपकी इक्वल फ्रीक्वेंसी की होती है, ये तो आप लोग जानते हो, इसका मतलब ये सही है। Small error occurs more frequently, बिल्कुल सही बात है, जितनी ही छोटी एरर आएगी उसकी फ्रीक्वेंसी उतनी ही ज्यादा होगी। ठीक है, ये भी आपका क्वेश्चन सही हो जाएगा, ये भी statement. Large error do not occur, जो अगर कहीं यहाँ पर चैन और टेपिंग किया और उसमें बहुत ज्यादा एरर आ गई तो उस वो आप कंसीडर नहीं करते हो। ठीक है, ये भी सही है। इसका मतलब क्या है, आपका आंसर चला जाएगा डी नंबर के साथ बेटा, ठीक है, ये आपका डी नंबर के साथ आंसर चला जाएगा, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट जो है क्वेश्चन की ओर। The reading taken from instrument station on a benchmark of 100 reduce level. Question है आपका सर्वे का कि रिड्यूस बेंचमार्क जो स्टेशन आपने मार्क किया है उसका रिड्यूस लेवल 100 है, is 1.2 and reading taken next station is 1.7, then reduce level of next station. Next station का आप लोगों को क्या चाहिए, रिड्यूस लेवल चाहिए, ठीक है। तो ये बताओ रिड्यूस लेवल ऑफ बेंचमार्क कितना दिए हुए है, रिड्यूस लेवल ऑफ बेंचमार्क इसमें कितना दिए हुए है आपका, ये दिए है 100 मीटर, 100 आपका रिड्यूस लेवल ऑफ बेंचमार्क दिए है। तो back side reading, reading taken to, uh, and और क्या दिए स्टेशन बेंचमार्क, और बैक साइड ये 1.2 क्या है, 1.2, ये आपकी बैक साइड रीडिंग है, ये दिए है 1.2। बैक साइड रीडिंग कितना दिए है, 1.2 आपकी दिए है। तो हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट आप कैसे निकालते हो, हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट जो आप निकालते हो कि बेंचमार्क की रीडिंग में बेटा बैक साइड की रीडिंग आप अगर ऐड कर दो तो ये आपका हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट, तो 101.2, इसका कितना आ जाएगा 101.2, ये हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट आपका निकल आया। इसके बाद नेक्स्ट रे-, अ, नेक्स्ट ले-, अ, स्टेशन की आपको रिड्यूस लेवल निकालना है, तो नेक्स्ट स्टेशन का reduce level of next station, reduce level of next station, next station ये क्या हो जाएगा, ये जो हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट होगा, ये हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट, ये इस हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट में जो टेकन टू नेक्स्ट, इसका मतलब ये वाली रीडिंग फॉर साइट स्टेशन की ये घटा दोगे आप इसमें, ये कितना हो जाएगा 1.70। देख लो जो भी आता हो इसका आंसर, ये इसका आंसर जो भी आता हो कितना आता है, कितना आता है बोलो भाई जल्दी से, 99.5, वेरी गुड, चलो ठीक है, आंसर भी आ गए हैं बच्चों के, वेरी गुड बच्चा, ठीक है। ये कितना आता है 99.5, ठीक। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, an imaginary line, imaginary line joining the points of intersection. Imaginary line क्या करता है, joining the points of intersection of the cross hair of the diaphragm and the optical centre of the object glass is known as, उसको क्या कहते हो, line of telescope, axis of level tube, line of collimation, horizontal axis. Horizontal axis उसको आप लोग क्या कहते हो, उसको आप लोग क्या कहते हो? Imaginary line joining the points of intersection of the cross hair diaphragm. बताओ जल्दी से क्या आंसर बता दो भाई। क्लास को बेटा लाइक एंड शेयर जो है आप लोग करते रहें। Line of collimation, very good Haider Ali बेटा, वेरी गुड, ठीक है, बहुत सही आंसर। तो उसको कहते हो लाइन ऑफ कोलिमेशन। तो लाइन ऑफ कोलिमेशन एक ऐसा, ऐसी लाइन होती है जो क्रॉस हेयर और डायफ्राम को ऑप्टिकल सेंटर पे ऑब्जेक्ट करती है उस ग्लास पे। ये टैक्योमेट्री का क्वेश्चन है आपका, ठीक है, उसको क्या कहते हो आप लोग? <clears throat> लाइन ऑफ कोलिमेशन, ठीक। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which one is not the presence of iron oxide? किसमें iron oxide in water present नहीं होता? Cause red colour, increase hardness, increase hardness, increase hardness, increase hardness, दो बार आ गया, चलो। Cause toxic effect, cause toxic effect क्या होगा? बोलो जल्दी से भाई, क्या होगा भाई? इंक्रीज द कोहेसिवनेस है बेटा, ये इंक्रीज द कोरोजन है, कोरोजिवनेस, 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 डबल टाइप हो गया है क्वेश्चन में, ये आप लोग ध्यान दो। Increase corrosiveness, increase hardness, cause toxic effect, cause red colour, ठीक है। Which one is not presence of iron oxide? क्या प्रेजेंस नहीं होता आयरन ऑक्साइड में? टॉक्सिक इफेक्ट, वेरी गुड बेटा, ठीक है। तो ये क्या होगा? टॉक्सिक इफेक्ट आपका प्रेजेंस नहीं होता प्यारे बच्चों, ठीक है, वेरी गुड। ए नहीं होगा बेटा, A cause red colour, iron oxide, ये आयरन ऑक्साइड का तो ये तो मेन कंपाउंड होता है रेड कलर, आता ही है बेटा रेड कलर, तो ये तो हो ही नहीं सकता, ठीक। क्या कह रहा है? Iron oxide not presence, not presence कह रहा है, प्रेजेंस आप बता रहे हो, आयरन ऑक्साइड प्रेजेंस होता है रेड कलर में, ठीक। 33 नंबर के क्वेश्चन में क्या प्रॉब्लम है बेटा? अच्छा 33 छूट गया क्या? चलो ठीक है। The minor instrument used not only to take horizontal side but also inclined side are taken. ऐसा एंगल जिसको आप, अ, क्या करते हो, इंक्लाइंड मतलब उसका एंगल निकालने के लिए, एंगल निकालने के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट का यूज करते हो, जल्दी बता दो। चलो जल्दी बता दो कौन सा एंगल निकालने के लिए यूज करते हो। तो जो आप स्लोप या एंगल निकालते हो बेटा वो क्लाइनोमीटर से निकालते हो। वो आप कैसे निकालते हो? क्लाइनोमीटर से। एंगल, एंगल और स्लोप जो निकालते हो वो आप किस इंस्ट्रूमेंट से निकालते हो? किसी चैन या टेप की, वह आप लोग क्लाइनोमीटर से निकालते हो।
अच्छा कोई बात नहीं बेटा, ठीक है। चलो ये क्वेश्चन भी आपका हो गया। Colour of water is expressed in number of, जो आपका कलर होता है, colour of water is expressed in number of a, किसमें होता है? PO value, silica scale, platinum cobalt scale, none of the above. जो कलर आप डिसाइड करते हो वाटर में, किसके उसमें होता है कलर? तो जो कलर जो आता है ना बेटा एक्सप्रेस्ड किसके यूनिट में लिखा जाता है? प्लैटिनम कोबाल्ट स्केल के यूनिट में लिखा जाता है। इस चीज को याद रखना, ठीक है। चलो थोड़ा स्पीड में करते हैं हम लोग। Maximum permissible total solid content in a water for domestic purpose should not exceed. Maximum permissible total solid, total solid content water domestic purpose के लिए किससे ज्यादा नहीं होना चाहिए बता दो। 400 ppm, 500 ppm, 600 ppm, 800 ppm। जोड़ो जल्दी से भाई। तो मैक्सिमम जो वाटर, अ, टोटल सॉलिड है वो 500 ppm से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, ठीक है। चलो बस 5 मिनट, चलो इसका बता दो जल्दी से। Bulky floating and suspended matter, bulky floating and suspended matter ये क्या होता है, बोलो जल्दी से भाई। तो bulky floating and suspended matter आपके जो होते हैं ये आपके क्या होते हैं, रॉक्स एंड स्क्रीन के द्वारा। ये आपके किसके द्वारा दिखाई देते हैं, रॉक्स एंड स्क्रीन के द्वारा। जो ऑयल एंड ग्रीस होता है, जो ऑयल एंड ग्रीस होता है बेटा, ये किसके द्वारा होता है आपका, ये आपके फ्लोटेशन टैंक में प्रोसेस होता है। ये सस्पेंडेड सॉलिड है, ये जो सस्पेंडेड सॉलिड है आपके सस्पेंडेड सॉलिड, ये किसमें जाएँगे आपके, ये आपके केमिकल फ्लोटेशन में जाएँगे, ठीक। और ये आपके कोलॉइडल, ये आपके बायोलॉजिकल ग्रोथ स्लाइम्स में जाएँगे, ठीक है। चलो बस दो क्वेश्चन बचे हैं बेटा बस। To serve the as main lead on bridges ideally suited pipes are. Serve main lead, जो आपने मेन बिछाते हो ब्रिजेस में, वो कौन सा पाइप होता है? Cast iron, wrought iron, steel pipe और क्या सीमेंट कंक्रीट पाइप? जल्दी से बताओ भाई, जल्दी से आंसर बताओ इसका। तो वह आपका होता है steel pipe, steel pipe. Which one of the following is not a formula to find headless due to friction in flow through pipe? वो कौन सा फॉर्मूला है जो फ्रिक्शन को काउंट नहीं करता? Hardy Weisbach, Huygens Moller, Lee formula, Manning. तो बेटा सारे फॉर्मूला करते हैं, केवल आपका जो है ली फॉर्मूला नहीं करता। फ्रिक्शन को काउंट आपका ली फॉर्मूला नहीं करता। लास्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे, चलो ये रहा। ड्रेन वॉल्व्स, ड्रेन वॉल्व्स या scour valves in a water disturbance system are provided, किसमें प्रोवाइड किया जाता है?
High end, high end points, low end points, regular interval in pipeline, all the above. All the above किसमें प्रोवाइड किया जाता है, जल्दी से बता दो, बोलो भाई। तो आपका जो आपका ड्रेन वॉल्व है ये लो एंड सिस्टम पे, लो एंड पॉइंट पर आपको प्रोवाइड किया जाता है। इस चीज को आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। किसमें प्रोवाइड किया जाता है? लो एंड पॉइंट पे ड्रेन वॉल्व प्रोवाइड किया जाता है, ठीक है। तो स्टूडेंट कल मिलते हैं सेम टाइम में, आपको जुड़ना ना भूलिएगा सुबह सात बजे, ठीक है। आपको नई जो है धमाकेदार सीरीज नए क्वेश्चन के साथ कल सुबह मिलेंगे। तब तक के लिए thank you so much all of you.